हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? पुराने ज़माने में जब बातचीत करने के लिए टेलीफोन, मोबाइल नहीं थे, तब अपने विचारों का आदान प्रदान करने के लिए, जैसे बच्चे अपने माता पिता को संदेश भेजने के लिए, माता पिता अपने बच्चों को संदेश भेजने के लिए, या फिर अपने रिश्तेदारों को भी संदेश भेजने के लिए चिट्ठी लिखी जाती थी। तो चिट्ठी देने का काम जो है बहुत महत्वपूर्ण काम माना जाता है। तो ये काम डाकिया करता था। देखिए, ये जो कविता है यह डाकिए को समर्पित है। चलिए हम कविता स्टार्ट करते हैं। डाकिया आया। देखो एक डाकिया आया, थैला एक हाथ में लाया, चिट्ठी कई हाथ में पकड़े, पहने है वो खाकी कपड़े, बांट रहा घर घर में चिट्ठी, मुझको भी दो लाकर चिट्ठी। तो इस कविता में जो छोटा सा बच्चा है ना, ये डाकिए से कह रहा है कि आप तो सभी की चिट्ठी देते हो, तो लाओ मुझको भी मेरी चिट्ठी दे दो। I hope ये कविता आपको बहुत पसंद आई होगी। प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching this video.